नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। अखबारों की सुर्खियों में आपने कोरोना वायरस को आए दिन सुना होगा। अब तक चीन में लगभग इससे 107 लोगों की मौत हो चुकी है और पूरी दुनिया में तकरीबन 4500 लोग पीड़ित हो चुके हैं। इस पूरे मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं एडिटर इन चीफ प्रबीर। तो प्रबीर, ये कोरोना वायरस क्या है? ये वायरस क्या होता है? ये कैसे फैला?
देखिए, वायरस क्या होता है आज छोड़ देते हैं, क्योंकि वायरस बैक्टीरिया का फ़र्क है साइज़ में, और उसको कैसे आप उसको एक के खिलाफ दवाई है, एक एक बैक्टीरिया के खिलाफ दवाई है, बड़ा आसानी से प्राप्त हो जाता है, एंटीबायोटिक्स है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वायरस का उस तरह से आप दमन नहीं कर सकते, पर वायरस के लिए वैक्सीन्स होते हैं, पर इसको आप छोड़ दें। कोरोना वायरस जो है वो एक एक फैमिली ऑफ वायरसेस है। जैसे फैमिलीज में बहुत सारे लोग होते हैं, कुछ ख़राब कुछ इतना ख़राब नहीं, तो जैसे जुकाम के वो कोरोना वायरस, वो भी जुकाम जो होता है वो भी कोरोना वायरस से होता है।
हम्म हम्म।
आपके खांसी जुकाम हो, चेस्ट इन्फेक्शन, फ्लू जो होता है, ये सब कोरोना वायरस ही का फैमिली से होता है। और उसमें कुछ वायरस ऐसे हैं, कुछ कोरोना वायरस ऐसे हैं जो बहुत खतरनाक होते हैं। और हमने इस सदी में तीन ऐसे घटना, ये तीसरा है जिसमें इस तरह के नोवेल वायरस हमने निकलते हुए देखा है। पहला था SARS जो कि आपका 2002-3 में था।
हम्म हम्म, दो हजार
इसके बाद जो है 2011-12 में उस वक्त आपका मर्स करके है, Middle East respiratory syndrome, MERS virus था।
हम्म।
और ये तीसरा ऐसा है जिसमें एक नोवेल वायरस निकला है जिससे लोगों की बड़े तेज़ी से उसकी फैलने की खबर आ रही है, और उस फैलने से लोगों की बड़े बड़े पैमाने पे इन्फेक्शंस हो रहे हैं। और क्योंकि ये संक्रमा संक्रामक है, इन्फेक्शस डिजीज़ है, एक दूसरे से स्प्रेड कर रहे हैं, इसीलिए ये एक इस तरह का एक पैंडेमिक का खतरा इससे है, महामारी का खतरा इससे है, अगर उसको इस वक्त कंट्रोल नहीं किया जाता है।
हम्म हम्म।
तो ये इस, इस वायरस का ये विवरण है। पर इस ये भी समझना चाहिए वायरस आता क्यों है, क्योंकि सडनली ये कैसे निकला।
हम्म।
तो ये है कि इस तरह के वायरस जो है पॉपुलेशन, जो एनिमल पॉपुलेशन हो या बर्ड पॉपुलेशन इसमें या बैट पॉपुलेशन इसमें रहता है।
हम्म।
और ये हर हर स्पीसीज का अलग अलग डिजीज़ होते हैं, अलग अलग वायरस उनमें रहता है। और ये अब स्पीसीज जंप करते हैं कभी कभी, तब दूसरे स्पीसीज पे उसके ख़िलाफ़ कोई डिफेंस नहीं होता है, तो आक्रामक या आप काफ़ी संक्रामक रूप ले लेता है। तो यहाँ भी किसी एनिमल या बैट पॉपुलेशन से ये जो स्पीसीज से ये वायरस जो है हिंदू इंसान के के पास आया है और ये जंप किया स्पीसीज, ये खतरनाक कई बार नहीं होता इसलिए कि वो इंसान टू इंसान की उसका इन्फेक्शन नहीं होता।
हम्म।
पर ये वायरस जो है, दूसरे जो 2001 2 3 की जो बात कर रहे थे हम, या मर्स वायरस की जो बात कर रहे थे हम, SARS और मर्स वायरस दो की, तो ये दोनों में ये था कि ये एक दूसरे को इन्फेक्ट भी करता था।
हम्म SARS. हम्म
मर्स इतना नहीं करता था, पर SARS और एक ये जो वुहान Novel Coronavirus जिसको नाम दे रहे हैं लोग अभी, तो इस वायरस में इंसान टू इंसान की इन्फेक्शन हो रहा है और इसीलिए ये ख़तरनाक साबित हो रहा है।
हम्म
अगर ये सिर्फ आपकी एनिमल टू ह्यूमन की अगर चैनल होता तो इतना ख़तरनाक नहीं होता।
हम्म
जो Middle East respiratory syndrome MERS में था वो एक्चुअली कैमल से इंसान पे था, इसीलिए उसका ऊँट से जो आता रहा था तो ऊँट में ही सीमित था और ऊँट के साथ अगर इंसान की संपर्क होता, आप चढ़ते हैं जाते हैं कहीं, तो उससे आप भी इन्फेक्ट हो सकते थे, पर इंसान टू इंसान इन्फेक्शन नहीं हो रहा था, इसमें हो रहा है, इसीलिए तेज़ी से फैलाव इसका हो रहा है।
हम्म। खबरें भी आई थी कि नॉनवेज मार्केट से फैलना शुरू हुआ पूरे चीन में, तो ये इस माहौल में चीन किस तरह के कदम?
नहीं, पहले तो नॉनवेज मार्केट जो है वो नॉनवेज की मार्केट नहीं थी, वो था कि लाइव एनिमल्स और ख़ास तौर से जंगली जानवरों को भी बेचना जो कि चीन चीनी लोग खाते हैं, तो उसकी ऐसे मार्केट की बात की गई थी कि वुहान में है, वहाँ से निकला होगा।
हम्म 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 हम्म
अब जो कहा जा रहा है ये सही नहीं है और ये जो पहले कहा जा रहा था शायद ये स्नेक सांप या तो एक और किसी मिंक कर छोटे जो रैट नुमा प्राणी है उससे आया है, वो अब नहीं लग रहा है।
हम्म हम्म हम्म
अब फिर से यही बात आ रही है, जैसे दूसरे वायरस भी, SARS वायरस भी था, वो बैट से वहाँ से आप आया था, ये भी चिमगादड़ से आया था, ये भी लगता है चिमगादड़ इसका रिजर्वायर है और उससे कहीं ना कहीं स्पीसीज उसने इंसान में आया है और एक बार आने के बाद फैलना शुरू किया, क्योंकि इंसान की इंसान की इसकी संक्रमण जो है हो रहा है।
हम्म हम्म
और दूसरी बात जो और थोड़ी सी खतरनाक है इस वायरस के बारे में, कह रहे हैं सिम्टम निकलने के पहले भी आप संक्रामक हो सकते हैं, आप इन्फेक्शन कर सकते हो, दूसरों को इन्फेक्ट कर सकते हो, खुद आप संक्रामक हो, इन्फेक्शस हो, पर आपके पास कोई सिम्टम तो दिखता नहीं है, इसीलिए इसको रोकने में थोड़ी सी ज़्यादा दिक्कत पड़ रही है इस वक्त।
हम्म हम्म। हाँ, यही बात कि थोड़ी सी ज़्यादा दिक्कत पड़े और इतने बड़े स्तर पर फैल गया है, तो चीन जैसा राज्य किस तरह के कदमें उठा रहा है?
देखिए, SARS वायरस के वक्त ये कहा गया था चीन इसमें देरी की और इसको छुपाने की कोशिश की। चीन इस बार जो है बिल्कुल विपरीत किया, उन्होंने पहले से ही खबर देना शुरू किया, इसने बहुत तेज़ी से कदम लिए।
उन्होंने वुहान 11 मिलियन की शहर है, मतलब एक पॉइंट वन पॉइंट वन करोड़ करोड़ पॉपुलेशन है उस पर, उसको पूरा उसको ना कि सिर्फ क्वारंटाइन किया, वहाँ भी यातायात बंद कर दिया,
हम्म। एक करोड़, हाँ। क्वारंटाइन यानी कि बंद कर देना चारों तरफ से।
चारों तरफ से उसको कहीं से उसको ट्रेन नहीं रुकता, बस नहीं रुकता, लोग आ सकते जा नहीं सकते, ठीक है ना।
हम्म। अच्छा।
और वहाँ पर जो है उसको पूरा क्वारंटाइन सिर्फ करना नहीं, उनको खाना भी पहुँचाना है, दवाई भी पहुँचाना, ये सब काम भी बरकरार रखना है।
हम्म।
और उसके साथ साथ अंदरूनी उसका वहाँ पर दफ्तरे से लेकर स्कूल कॉलेज सब छुट्टी कर दिया। लूनर छुट्टी वहाँ पर एक होती है, बहुत बड़ा फेस्टिवल होता है, इसके बाद भी वो छुट्टियाँ बढ़ा दी गई दूसरे जगहों पर।
हम्म।
वुहान में करीब करीब यातायात इमरजेंसी के अलावा सब कुछ बंद कर दिया गया है। तो एक बहुत बड़ा कदम है इतने बड़े पॉपुलेशन को ये करना। और हुबे की और जो प्रोविंस है उस पर भी काफ़ी सख्ती लगा दी गई है और उस पर 6000 डॉक्टरों की मेडिकल पर्सनल की अभी उन्होंने भेजा है वुहान पे।
हम्म।
उन्होंने एक 24 घंटे 36 घंटे के अंदर अस्पताल तैयार किया सिर्फ इसको हैंडल करने के लिए, बिल्डिंग खाली करके उसको अस्पताल में परिणत किया सिर्फ इसको हैंडल करने के लिए, और उसका प्राइम मिनिस्टर भी वहाँ पर पहुँचा हुआ है।
हम्म।
तो इस बार ये बात सही नहीं होगा कि इसके बारे में चीन ने गैर कोई जिम्मेदारी की काम की, बताया नहीं लोगों को, वो आगाह नहीं किया, बल्कि बड़े तेज़ी से उसको डील किया। और डब्ल्यू एच ओ का जो चीफ है उन्होंने भी कहा है कि ये चीन ने बहुत काबिलियत से इसका मुकाबला कर रहा है।
हम्म।
हाँ, संक्रामक है, ख़तरनाक है, पर चीन इसको बहुत अच्छी तरह से मुकाबला कर रहा है और उम्मीद यही है कि इसको कंट्रोल कर लेगा।
हम्म।
पर अभी भी खतरा गया नहीं है, क्योंकि इस पे जो मेन चीज़ आपका दो चीज़ देखने की बात है।
हम्म।
एक तो है एक से कितने लोग इन्फेक्ट होते हैं, तो एक आदमी से अभी अभी तक जो आंकड़े हैं ये 1.5 टू 4 तक इसकी संक्रमण होने की संभावना है, मतलब एक आदमी चार लोग तक कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
इस पे अभी भी विवाद चल रहा है, चार है, ढाई है, इससे ज़्यादा है, पर लग रहा है कि एक से चार के अंदर एक आंकड़े हैं।
हम्म।
तो ये बहुत सारे ऐसे इन्फेक्शियस डिजीज़ होते हैं इसका आंकड़े जिसका आंकड़े ज़्यादा होता है, पर एक से चार का मतलब जब तक एक के नीचे नहीं आएगा संक्रमण ये होता रहेगा, इन्फेक्शन बढ़ता रहेगा।
हम्म।
दूसरी बात, एक इन्फेक्शन से कितने लोग मरते हैं, कितने लोग सर्वाइव करते हैं। कुछ जगहों पर जो Ebola है नब्बे प्रतिशत लोग तक मर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी तक चार परसेंट की फिगर आ रही है। अर्ली डेज, बहुत अभी ही कुछ दिन ही हुए हैं, तो हो सकता सौ में से चार लोगों की मौत होने की संभावना है अगर फिगर्स देखते हुए।
हम्म। हम्म।
बट मैंने जो कहा अर्ली डेज है, अभी बहुत अभी की बात है, तो देखना पड़ेगा इसे चार है या दस है, पर लगता है कि बहुत बड़े पैमाने पर लोग इस पे नहीं मर रहे हैं।
हम्म।
और इस पे जो मर रहे हैं, जैसे न्यूमोनिया में होता है, न्यूमोनिया फीवर ये सब तो सिम्टम्स है।
हम्म हम्म हम्म। मतलब इसमें भी सर्दी जुकाम जैसी चीजें होती होंगी।
न्यूमोनिया जब हाँ, उससे जब आपके लंग तक पहुंच जाता है उसको न्यूमोनिया का रूप लेता है, पर वो इन्फेक्शन का जो जीवाणु है, वायरस है, वो अलग है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हाँ, विषाणु, हाँ।
हाँ, जब इसका जो दिख, देखते हैं आपका जो दिख, आपको शरीर में जो दिखता है वो अलग अलग किस्म के सिम्टम हो सकते हैं।
हम्म।
तो आपका फीवर हो सकता है, न्यूमोनिया भी हो सकता है। बूढ़े लोग, मेरे उम्र के जो लोग जैसे ज़्यादा काम हम नहीं करते, उनका संभावना न्यूमोनिया वगैरह स्टेज में पहुंचने का ज़्यादा होता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो अभी तक लग रहा है जो ऑलरेडी इस तरह से कुछ हद तक कमज़ोर है वो उन, उन इनको रेजिस्ट नहीं कर पा रहा है। ज़्यादातर लोग इससे अभी तक लगता है कि इस तरह के सिचुएशन नहीं आएगी, बहुत बड़े पैमाने पर लोग मरेंगे, लग तो रहा है अभी।
हम्म हम्म।
और उसमें कम से कम अभी साठ साठ एक लोग इससे ठीक भी हो गए हैं।
हम्म।
तो इसीलिए देखना पड़ेगा क्या होता है। पर चीन की कदम का अभी तक दाद देना पड़ेगा कि जिस तेज़ी से उन्होंने इसको कंट्रोल करने की कोशिश किया या कर रहे हैं और पूरे खबर दे रहे हैं। उसकी जेनोमिक सीक्वेंस भी उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया है। बहुत जल्दी कहना पड़ेगा, दस ही दिन हुआ है जिस पे ये चीज़ें नोटिस में आ रही है।
हम्म।
कह रहे हैं कि इसके ख़िलाफ़ जो कुछ दवाइयाँ उनको देने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ वैक्सीन निकालने में शायद थोड़ा दिन लगेगा, पर अभी ही कुछ दवाइयों की बात करने लगे हैं। तो मुझे लगता है कि अगर जिस तरह से उन्होंने सामूहिक कार्य चलाया है, जिससे उन जितनी सख्ती से इस चीज़ को रोकने की कोशिश कर रहे हैं, लगता है इस वक्त इस पे वो एक हफ्ते के अंदर उसके ऊपर वो काबू पा लेंगे।
जीनोमिक सीक्वेंस प्राप्त कर लिया और पूरी दुनिया के लिए जारी कर दिया, तो छिपने छिपाने वाली बात तो रही नहीं जाती है। फिर अंतिम सवाल वही है कि क्या इसका इलाज क्या है? इलाज कुछ मिला है इसका?
देखिए, वायरस जो है उसके खिलाफ इस तरह का इलाज मिलता नहीं है। फ्लू वायरस जैसे है जो उसका टैमी फ्लू कहते हैं, इस तरह से बहुत ज़्यादा कामयाब नहीं होता। सिर्फ आपका इन्फेक्शन का जो इंटेंसिटी उसको कम कर सकता है। अभी भी वायरस पर हम जय नहीं पाए।
हम्म।
हमारे पास अभी भी वायरस के खिलाफ हमारा जो हथियार है वो वैक्सीनेशन है।
हम्म।
तो इस वैक्सीनेशन को भी हम शामिल करेंगे भविष्य इन्फ्लुएंजा वैक्सीन की तरफ, फ्लू वैक्सीन में डाल सकते हैं।
हम्म।
पर बात रह जाती है, वायरस बहुत तेज़ी से बदलती है। क्यों कि वायरस का आपके एक जनरेशन में वायरस कई हज़ार जनरेशन प्राप्त करते हैं, तो इसीलिए वो बड़े तेज़ी से बदलते हैं।
हम्म।
इसीलिए इन्फेक्शन फ्लू वायरस पे ख़ास तौर से अब देखते हैं, फ्लू वायरस हर साल नया रूप लेके आता है। तो यहाँ भी ये ख़तरा जब तक ये पॉपुलेशन वायरस की पॉपुले वायरस दूसरे पॉपुलेशंस में है, जिसको कहते हैं वाइल्ड में रहना, तो जंगल में रहना जब होंगे तो बीच बीच में पीरियोडिकली इंसान को तो असर करेगा ही।
हम्म।
हमारा सिर्फ यही है कितना जल्दी आप इसको रोक सकते हैं। पर देखिए, हर दस साल इस तरह के घटना के लिए दुनिया को तैयार रहना पड़ेगा, ये इससे इससे साफ है। और चीन और हिंदुस्तान दोनों को मिला के दुनिया का करीब 40 प्रतिशत जनता यहाँ रहते हैं।
हम्म हम्म।
तो डिजीज़ अगर आएगा इन्हीं इलाके में पहली बार आएगा, ये तो साफ है।
तो इन्हीं इलाकों में। हम्म।
चीन में ज़्यादा, क्योंकि चीन में अभी भी जंगल वगैरह ज़्यादा है हमारे यहाँ से, हमने तो ज़्यादातर साफ कर दिए है, ठीक है ना।
हम्म हम्म हम्म।
तो दूसरे प्राणी के संपर्क में, जंगली प्राणियों के संपर्क में हम इस वक्त कम आते हैं, चीन में अभी भी इससे ज़्यादा आते हैं। पर हकीकत तो ये है, कोई भी नया डिजीज़ दुनिया में अगर आएगा तो वो हिंदुस्तान और चीन में आने का संभावना सबसे ज़्यादा है। और एशिया तो मुमकिन ही है इसका जन्मस्थल होगा, क्योंकि एशिया पहले तो पुरानी आबादी रही है और इस पर सबसे ज़्यादा घनत्व अगर है तो यूरेशिया है।
हम्म। हम्म। जनसंख्या घनत्व हाँ। हम्म।
और ये टेम्परेट नहीं, ये तो गर्म देश है। यहाँ पर वायरस से जो लेकर बैक्टीरिया ज़्यादा अच्छा पनपते हैं, ठंड में इतना नहीं पनपते हैं।
हम्म।
तो इसीलिए यहाँ यहाँ जो है इसका बार बार आना, मुझे लगता है इसको मान के चलना चाहिए और इसको कितना जल्दी रोक सकते हैं यही हमारी काबिलियत होगी।
शुक्रिया इस पर हमसे बातचीत करने के लिए। इस दुखद घटना में एक चीज़ सीखने वाली है कि चीनी सरकार किस तरीके से इसका सामना कर रही है। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।